हेलो बच्चों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने लेसन फोर का पार्ट टू यानी क पढ़ाया था, नंबर क स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। अब नंबर ये ख है, एक अनेक यानी एक वचन और बहुवचन। तो बच्चों, संज्ञा के इस रूप को, संज्ञा यानी नाम, तो नाम से ही हम सब एक दूसरे को पहचानते हैं। सबका एक नाम होता है या चाहे जो भी सबकी चीज़ का नाम होता है, लेकिन संज्ञा के इस रूप को, नाम को हम पहचानते हैं कि वो संख्या में यानी गिनती में कितना है, एक या एक से ज़्यादा, तो उसको हम एक और अनेक कहते हैं। एक और अनेक यानी एक वचन, एक यानी एक वचन, अनेक माने बहुवचन। तो एक, एक यानी मछली क्या है, एक है, वन। तारा, तारा भी एक है। फिर इस पिक्चर में बच्चों साइकिल, साइकिल भी संख्या में यानी गिनती में एक है। और अनेक, जब बच्चों हम एक से ज़्यादा यानी वो दो तीन या उसमें फिर कितना भी उसमें मिला लेंगे तो उसको हम अनेक बोलेंगे और क्या बोलेंगे, बहुवचन। तो एक था, एक था क्या, मछली। और अनेक में जब एक से ज़्यादा हो गया, दो तीन चार पाँच या उसमें जितना भी आप मिला लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, बहुवचन। तो एक में हो गया मछली और अनेक में क्या हो गया, मछलियाँ। तब फिर हम उसको क्या बोलेंगे, जब कोई चीज़ एक से ज़्यादा होगा तो मछलियाँ। एक था तारा, और एक से ज़्यादा यानी अनेक हो गया क्या, तारे। तारे यानी बहुत सारे। जब एक होता है तो तारा होता है, उसको हम लोग तारा बोलते हैं, और जब एक से ज़्यादा होता है बच्चों तो उसको हम लोग तारे बोलते हैं। और जब एक है तो ये एक साइकिल है, और जब एक से ज़्यादा साइकिल हो जाएगा, दो तीन या चार पाँच या उसमें जितना भी मिला लेंगे तो उसको फिर हम क्या बोलेंगे, साइकिलें। तो ये हो गया एक वचन और बहुवचन। पढ़िए और समझिए। लड़का, यहाँ क्या लिखा है? लड़के, यानी ये क्या है? एक वचन। लड़का, पैसा, घोड़ा, गमला, केला, पतंग, किताब, लड़की। बच्चों ये क्या है? ये है एक, एक वचन। इसको हम एक वचन बोलेंगे। इसमें जो सबका नाम लिखा हुआ है किसी भी सामान का या किसी का भी, तो उससे हमको पता चलता है कि ये एक है। और जब एक से ज़्यादा जहाँ पर मैं लड़के या कोई भी चीज़ होगा तो उसको हम कैसे पढ़ेंगे? लड़के, घोड़े, किताबें, लड़कियाँ, पैसे, गमले, पतंगें, केले। तो ये सब क्या हो गया बच्चों? जहाँ बहुवचन। जब एक होता है लड़का तो उसको लड़का बोलते हैं, और जब अगर एक से ज़्यादा हो गया, दो, तीन, चार, या उसमें फिर जितना भी मिला लेंगे। जैसे जब आप लोग क्लासरूम में होते हैं या कहीं घूमने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे आप लोग बहुत सारे दोस्त होते हैं, तो तब फिर बहुत सारे लड़के हो जाते हैं तो उसको फिर लड़के बोलते हैं। उसी तरह से जब एक घोड़ा होता है तो उसको घोड़ा बोलते हैं, और जब एक से ज़्यादा रहता है तो उसको घोड़े बोलते हैं। इसी तरीके से बच्चों चाहे कोई भी चीज़ हो तो जब एक होता है तो उसको एक वचन, और जब एक से ज़्यादा अगर उसमें कोई चीज़ मिला दो तो वो फिर बहुवचन हो जाता है। अब हम इसका कार्यपत्र करेंगे। कार्यपत्र यानी अब लिखने की बारी। एच डब्ल्यू हो गया ये। इसमें आप लोग भी अपने बुक में भरिएगा। क्वेश्चन नंबर वन में है, घर में लिखे एक और अनेक शब्दों को पहचान कर अलग अलग लिखिए। यहाँ पे बच्चों बुक में आपके एक लिखा हुआ है और यहाँ अनेक लिखा हुआ है। एक यानी एक वचन, अनेक यानी बहुवचन। तो इस घर के अंदर क्या सब है बच्चों? घोड़ा। तो घोड़ा क्या हुआ? एक वचन। तो इसको हम एक वाले में लिखेंगे।
घ पे ओ की मात्रा घो, र पे आ की मात्रा रा, ये हो गया घोड़ा। उसके बाद क्या है? गमला। तो अब हम क्या लिखेंगे? ग म ल पे आ की मात्रा ला, गमला। उसके बाद किताब, औरतें, सब्जियां, चूहा, तोते, बच्चे। तो किताब क्या है बच्चों? एक वचन यानी एक, तो उसको हम कहाँ लिखेंगे? एक वाले में। क पे छोटी की मात्रा की, त पे आ की मात्रा ता, ब किताब। ये हो गया एक। उसके बाद चूहा, तो चूहा यहाँ पे चूहा लिखेंगे, चूहा भी हो गया एक वचन, एक। जब एक से ज़्यादा चूहा होगा जहाँ पे तो उसको चूहा नहीं चूहे बोलेंगे, इसलिए यहाँ चूहा है तो यानी एक चूहा। अब इसमें क्या है? बच्चे। एक जब होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? बच्चा। और जब एक से ज़्यादा हो जाएगा तो क्या होगा? बच्चे। तो यहाँ हम इसमें अनेक में लिखेंगे, अनेक यानी बहुवचन। तो यहाँ हम लिखेंगे ब आधा च, फिर च पे एक ही मात्रा चे, बच्चे। फिर क्या है इसमें? औरतें, सब्जियां और तोते। तो एक जब होते हैं तो उसको क्या लिखते हैं? औरत, या बोलते हैं, क्या बोलते हैं? एक औरत जहाँ पे होती है तो औरत, और जब एक से ज़्यादा हो गए तो औरतें। तो अ, अ, र और त पर में एक की मात्रा और अंग की मात्रा, औरतें।
उसके बाद बच्चों, इसमें क्या है? सब्जियाँ। तो जब एक सब्जी होती है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? सब्जी। और जब एक से ज़्यादा सब्जी होता है तो सब्जियाँ। तो यहाँ हम लोग लिखेंगे स, फिर आधा ब, और ये ज पे छोटी की मात्रा, जी, य पे आ की मात्रा और चंद्र बिंदु, सब्जियाँ। उसके बाद इसमें क्या है? तोते। एक रहता है तो हम लोग क्या बोलते हैं? तोता। और एक से ज़्यादा है तो उसको तोते, यानी अनेक है तो तोते, यानी बहुवचन। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया बच्चों। तो आप भी अपने बुक में भर लीजिएगा और याद करिएगा। अब क्वेश्चन नंबर टू, एक को अनेक से मिलाइए और सही शब्द लिखिए। एक को अनेक से मिलाइए तो इसको मैच करना है, इसको मैच करना है। ये हो गया केला, एक है ये, और ये हो गया अनेक। ये क्या है बच्चों? चूहा। तो इसको मिलाएंगे हम यहाँ से, इस पिक्चर में है एक से ज़्यादा चूहे। फिर इधर इस पिक्चर में क्या है बच्चों? ये तितली। ये क्या है बच्चों? पतंग। तो ये हम इसको मिला लिए। इसका अब हमको क्या करना है? एक को अनेक से मिलाइए और सही शब्द लिखिए। तो अब हमको सही शब्द लिखना है। तो ये सही शब्द यानी इसका नाम लिखना है। ये क्या है? एक है तो क्या लिखेंगे? चूहा। च पे बड़ी ऊ की मात्रा चू, ह पे आ की मात्रा हा, चूहा।
उसके बाद इसको किस किधर मैच किए? यहाँ। तो यहाँ कै ठो चूहा है? एक, दो, तीन, चार। तो यहाँ पर मैं क्या लिखेंगे बच्चों? चूहे। च पे बड़ी ऊ की मात्रा चू, ह पे ए की मात्रा है, चूहे। फिर ये नंबर टू पिक्चर में क्या है? केला। तो यहाँ पे क पे ए की मात्रा के, ल पे आ की मात्रा ला, केला। फिर इसको जो मैच करेंगे तो कैसे लिखेंगे? इसमें एक से ज़्यादा केला है तो ये हो गया केले, क पे ए की मात्रा के, ल पे ए की मात्रा ले, केले। जब एक है तो केला और जब एक से ज़्यादा है तो केले। फिर ये बच्चों ये क्या है? तितली। त पे छोटी की मात्रा ती, त, ल पे बड़ी की मात्रा ली, तितली। और फिर इस पिक्चर में क्या है? एक से ज़्यादा तितलियां हैं तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? तितलियां। तो त पे छोटी की मात्रा ती, त, फिर ल पे छोटी की मात्रा ली, य पे आ की मात्रा और चंद्र बिंदु। तो ये क्या हो गया बच्चों? तितलियां। आप लोग भी अपने बुक में इसको भर लीजिएगा। फिर इस लास्ट पिक्चर में क्या है बच्चों? पतंग। प, त, त पे अंग की मात्रा और ग, पतंग। यहाँ पे क्या है? एक से ज़्यादा पतंग है तो यहाँ क्या लिखेंगे? प, त, त पे अंग की मात्रा और ग पे ए की मात्रा और अंग की मात्रा, पतंगें। तो ये बच्चों आपका पूरा हो गया। Thank you. अब इससे अगले वीडियो में हम आप लोगों को अगला लेसन, लेसन फाइव पढ़ाएंगे। ठीक है, thank you.